नमस्कार साथियों, JHARKHAND FIGHTERS में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग अलेवेंथ JPSC के PAPER 2 का क्वेश्चन हम लोग करेंगे। झारखंड का इतिहास, झारखंड का इतिहास का पहला टॉपिक है मुंडा शासन। मुंडा शासन जो है दोस्तों, बता दें कि मुंडा शासन से हम लोग का वन प्रश्न आएगा, एक क्वेश्चन आएगा जो दो मार्क्स का होगा। और इतिहास में हम लोग का, इतिहास से हम लोग का टोटल आठ प्रश्न आएंगे। कितना आएंगे? आठ क्वेश्चन आएंगे जो सोलह मार्क्स का होगा। चलिए आज हम लोग झारखंड का इतिहास में मुंडा शासन व्यवस्था पढ़ते हैं। तब मुंडा शासन व्यवस्था में निम्नलिखित में से कौन सी युक्ति सही है? होता है कि मुंडा शासन व्यवस्था में कौन सी युक्ति जो है वो सही है। ऑप्शन ए है पढ़ा राजा का पद खानदानी होता है, बी पढ़ा राजा का पद राजनीतिक होता है, सी मुंडा पद महिला या पुरुष दोनों को दी जाती है, या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा दोस्तों, सबसे पहले तो मुंडा पद महिला या पुरुष दोनों को नहीं दी जाती है, ये तो गलत हो गया। मुंडा पद में सिर्फ पुरुष को ही पद दी जाती है। दूसरा है पढ़ा राजा का पद खानदानी नहीं होता है, तो ये भी गलत है। इसका जो है पद जो है वो खानदानी नहीं होता है। क्या होता है? पढ़ा राजा का पद जब होता है तो राजनीतिक होता है, इसमें चुनाव होके चुना जाता है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हातू पंचायत क्या होता है? हातू पंचायत क्या होता है? तो खुदकट्टी गांव की एक पंचायत व्यवस्था। ऑप्शन बी है खुटकट्टी गांव को मिलाकर बनने वाली पंचायत व्यवस्था। ऑप्शन सी है सर्वोच्च पंचायत व्यवस्था, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए खुदकट्टी गांव की एक पंचायत व्यवस्था। इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है तो मुंडा शासन व्यवस्था के अंतर्गत सर्वोच्च पंचायत व्यवस्था क्या कहलाता है? सर्वोच्च पंचायत व्यवस्था जो है वो क्या कहलाता है? हातू पंचायत या फिर पढ़ा पंचायत, बाईस पढ़ा पंचायत या फिर बारह पढ़ा पंचायत। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों बाईस पढ़ा पंचायत। क्या हो जाएगा? बाईस पढ़ा पंचायत, ऑप्शन सी। पहले जो था वो बारह पढ़ा था, लेकिन अब क्या हो गया है? बाईस पढ़ा पंचायत हो गया। बाईस से पहले क्या था? बारह पढ़ा पंचायत था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है तो है कि मुंडा का सहायक और उनकी अनुपस्थिति में गांव के सभी कार्य कौन करता है? ऑप्शन ए है ठाकुर, जो कि गलत है। ऑप्शन बी है पाहन, सी महतो, डी दीवान। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी पाहन। इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? पाहन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांव की बैठकों का अध्यक्ष कौन करता है? गांव का जब भी बैठक होता है मुंडा शासन में तो इसका अध्यक्ष कौन होता है? ऑप्शन ए है पढ़ा राजा, बी पाहन, सी राजा, डी मुंडा। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों option D Munda. Next question है, धार्मिक उत्सव और पर्व त्यौहार में पूजा पाठ कौन करता है? बोलता है कि धार्मिक उत्सव और पर्व त्यौहार में पूजा पाठ कौन करता है? ऑप्शन ए है पुजारी, बी है पुरोहित, सी है मुंडा, डी पाहन। इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए पुजारी पाहन। कौन करता है? पुजारी पाहन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुंडा शासन व्यवस्था में महतो के क्रियाकलापों में नीचे में से कौन सही है? तो मुंडा शासन व्यवस्था जो है उसमें महतो का क्या काम रहता है? ऑप्शन ये है पढ़ा राजा का सहयोगी होता है, या फिर सभा में बहस करता है, या फिर संदेश वाहक का काम करता है, या फिर ऑप्शन डी सभी। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों संदेश वाहक का काम करता है। ये क्या करता है? पंचायत में हर घर में संदेश वाहक को क्या करता है? पहुंचाता है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अखाड़ा में सामान्यतः किस तरह के क्रियाकलाप होते हैं? अखाड़ा में जो है वो किस तरह का क्रियाकलाप होता है? ऑप्शन ये है पूजा पाठ, बी सांस्कृतिक कार्यक्रम, सी लगान की वसूली, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी, क्या हो जाएगा? सांस्कृतिक कार्यक्रम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुंडा शासन व्यवस्था में चवार डोलाइत के क्रियाकलापों में से नीचे में कौन सही है? मतलब मुंडा शासन व्यवस्था में चवार डोलाइत के क्रियाकलाप, इसका काम क्या है? तो मुंडा के निर्देश को पूरे गांव में पहुंचाता है, पहला ऑप्शन है। बी है दंड के स्वरूप मिले पैसों या सामग्री का हिसाब किताब रखता है। ऑप्शन सी है सभा में हाथ पैर धोने का काम करता है। ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? सभा में हाथ पैर धोने का काम करता है। मुंडा शासन व्यवस्था में चवार डोलाइत क्या करता है? सभा में जो भी लोग आते हैं उसका हाथ पैर धुलाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुंडा शासन व्यवस्था के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा पद राजनीतिक पद था? तो राजनीतिक पद कौन सा था, मतलब जो पारिवारिक नहीं था, जैसे बहुत सारा उसमें पद था जो पारिवारिक पद था, मतलब एक दूसरे को अपने ही परिवार में सौंप दिया जाता था। तो इसका ऑप्शन है दीवान, मुंडा, ठाकुर। ये जो तीनों है दोस्तों ये पारिवारिक ही है, तो इसमें से कोई नहीं है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुंडा शासन व्यवस्था में पान खवास के क्रियाकलापों में नीचे में से कौन सही है? दोस्तों इसका नाम से ही पता चल रहा है, पान खवास। तो देखिए ऑप्शन है इसका, ऑप्शन ये है सभा में चूना खैनी बांटता है, सभा में हाथ पैर धोने का काम करता है, सभा में पान बेचता है, या फिर ऑप्शन डी सभी। तो इसका आंसर हो जाएगा क्या करता है, सभा में चूना खैनी बांटता है। क्या करता है, चूना पैन, चूना और खैनी बांटता है। इसका ऑप्शन आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। तो मुंडा शासन व्यवस्था के अंतर्गत गांव स्तर के पंचायत को क्या कहते हैं? मुंडा शासन व्यवस्था के अंतर्गत जो भी <clears throat> गांव स्तर के पंचायत होते हैं उसको क्या कहते हैं? ग्राम पंचायत, बी पढ़ा पंचायत, सी हातू पंचायत, डी मुंडा पंचायत। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी। क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी हातू पंचायत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुंडा जनजाति में परिवार का सामाजिक और राजनीतिक प्रमुख कौन होता है? ऑप्शन ए है मुंडा, बी पढ़ा राजा, या फिर सी राजा, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों option A Munda. Next question है, अखाड़ा सामान्यतः कहाँ स्थित होता है? जो अखाड़ा बोलता है कि जो लगता है वो कहाँ पे होता है? गांव के पंचायत भवन में, गांव के बीच में, पहन के घर में, सरना स्थल में। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी, गांव के बीच में अखाड़ा लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुंडा शासन व्यवस्था के अंतर्गत पढ़ा पंचायत में कौन अधिकारी होते हैं? तो मुंडा शासन व्यवस्था के अंतर्गत पढ़ा पंचायत में अधिकारी कौन होता है? तो राजा, बी मुंडा, सी घटवार, डी पांडे। तो इसका आंसर हो जाएगा क्या? पांडे, डी पांडे जो है वो मुंडा शासन व्यवस्था में क्या है? पढ़ा पंचायत का अधिकारी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तब पढ़ा राजा के निर्देश को अमल में कौन लाता है? मतलब कि पढ़ा राजा के निर्देशों को अमल में कौन लाता है? Option A Munda, B Diwan, C Thakur, D Pandey. इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी दीवान।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुंडा शासन व्यवस्था में गांव का प्रमुख कौन होता है? ताकि मुंडा शासन व्यवस्था में गांव का प्रधान प्रमुख जो होता है वो कौन होता है? ऑप्शन ए मुंडा, बी पढ़ा राजा, सी पाहन, डी महतो। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए मुंडा। मुंडा शासन व्यवस्था में गांव का प्रमुख मुंडा ही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुंडा समाज में शुद्धिकरण का काम निम्नलिखित में कौन करता है? ताकि ऑप्शन ए है पाहन, बी पुजारी पाहन, सी पुरोहित, डी मुंडा। तो मुंडा समाज में शुद्धिकरण का काम कौन करता है? शुद्धिकरण का मतलब जो समाज से जिसको निष्कासित निष्कासित कर दिया जाता है, जो गलत काम करता है उसको क्या करता है, दंड दिया जाता है और समाज से निकाल दिया जाता है। और कुछ <clears throat> जो है कुछ लोग शुद्धिकरण करते हैं, उसको हम लोग क्या कहते हैं? तो शुद्धिकरण का काम करता है जो आपस लाता है अपने समाज में और उसको फिर से शामिल करता है, वो उसका कौन करता है वो काम? पुरोहित। इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी पुरोहित। पुरोहित का काम क्या है दोस्तों? समाज में शुद्धिकरण का काम करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खूंट का मतलब क्या होता है? क्या है कि खूंट का मतलब क्या होता है? ऑप्शन ए है परिवार, बी खेत, सी गांव, डी समाज। तो खूंट का मतलब दोस्तों परिवार होता है। क्या होता है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए परिवार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जमीन पर महिलाओं को किस तरह का अधिकार दिया गया है? जमीन पर महिलाओं को किस तरह का अधिकार दिया गया है मुंडा शासन व्यवस्था में? तो ऑप्शन ए है भरण पोषण का अधिकार, बी बेचने का अधिकार, सी हस्तांतरित का अधिकार, या फिर डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए भरण पोषण का अधिकार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुंडा जनजाति में खूंट कट्टीदार कौन होता है? ताकि मुंडा जनजाति जो है उसमें खूंट कट्टीदार कौन होता है? ऑप्शन ए है खेत जोतने वाला, बी खेत बनाने वाला, सी खेती करने वाला, डी इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी खेत जोतने वाला। सॉरी दोस्तों, खेत जोतने वाला नहीं, ऑप्शन बी खेत बनाने वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुंडा के पारंपरिक सामाजिक स्वशासन व्यवस्था में सर्वोच्च स्थान किनका है? पढ़ा राजा का, या फिर बी पाहन का, सी मुंडा का, डी पुजारी पाहन का। इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए पढ़ा राजा का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महतो निम्नलिखित में किसका सहायक होता है? तो महतो जो है वो किसका सहायक होता है? मुंडा का सहायक होता है या फिर पाहन का सहायक होता है? ऑप्शन सी मुंडा और पाहन दोनों का सहायक होता है, डी इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी मुंडा और पाहन दोनों का सहायक होता है। कौन होता है? तो महतो होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुंडा शासन व्यवस्था में लाल के क्रियाकलापों में नीचे में से कौन सही है? तब मुंडा शासन व्यवस्था में लाल किसको कहा जाता था और लाल का काम क्या था? ऑप्शन ए मुंडा के निर्देश को पूरे गांव में पहुंचाता था, बी संदेशवाहक का काम करता था, सी सभा में बहस करता था, डी सभी। इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी सभा में बहस करता था। तो लाल को हम लोग वकील भी कह सकते हैं, वकील को ही लाल कहा जाता है। दोस्तों आज का सेशन यहीं पर समाप्त होता है, फिर मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, <clears throat> next topic लेकर आएंगे। तब तक मेरे चैनल में जितने लोग हैं सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और सेशन को लाइक शेयर कीजिएगा। अगला टॉपिक हम लोग नागवंशी शासन व्यवस्था में <clears throat> लेकर आएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।